अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel. आज आपके साथ बहुत ही दो तरह की रेसिपी शेयर करेंगे झींगे की, जो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो सबसे पहले हम इसको साफ़ करके बताएँगे। तो साफ़ करने के लिए देखिए इसमें छोटे-छोटे लंबे-लंबे बाल होते हैं, तो इसको बहुत अच्छे से साफ़ किया जाता है। सबसे पहले इसको साइड में करते हुए एक-एक झींगा को उठाएँगे और इसकी जो मूंछ रहेगी उसको हम कट कर देंगे, चाहे तो हाथ से कट कर ले, चाहे तो नाइफ़ की मदद से कट कर ले। तो इसको सारे को अच्छे से हम इसको साफ़ कर लेना है। ये बहुत ही मुंह में खाते समय जब हम लोग बनाएंगे तो ये मुंह में आता है। जब भी हम इसको बनाएंगे तो बनाने से पहले इसको साफ़ कर लेना है। तो इसको हम ऐसे ही सारी चीज़ों को साफ़ कर लेंगे। देखिए हमने सारे झींगों को अच्छे से साफ़ कर लिया है, थोड़ा टाइम लगता है। देखिए सारी गंदगियाँ इधर दिख रही हैं आपको और सारे झींगे उधर कितने साफ़ दिख रहे हैं। तो थोड़ा मेहनत का काम है मगर बहुत ही टेस्टी बनता है ये झींगा। इसको हम अच्छे से दो से तीन पानी से साफ़ कर लेंगे। देखिए पानी अभी गंदा है तो ऐसे ही हम दो से तीन पानी से सारे झींगों को हल्के हाथों से हिलाते हुए साफ़ करेंगे। देखिए हमारा पानी कितना साफ़ हो चुका है, हमने अच्छे से इसको साफ़ कर लिया है दो से तीन पानी से। अब इसको हम अलग कर लेंगे पानी से। सबसे पहले एक मिक्सर जार लेंगे। हमने चावल भिगो दिया था दस से पंद्रह मिनट के लिए। अब इसका पानी अलग करते हुए हम इसमें चावल को ऐड कर देंगे। तो हमने इसमें चावलों को ऐड कर दिया है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हमने दो हरी मिर्च ली है और हमने थोड़ी सी हरी धनिया ली है, इसको ऐड करेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए हमारा पेस्ट बिल्कुल रेडी है, बहुत ही अच्छे कलर, ग्रीन कलर के साथ, क्योंकि हमने ग्रीन चीज़ों का यूज़ किया था। तो इस पेस्ट को हम उस झींगे में ऐड कर देंगे। तो हमने जो झींगा साफ़ किया था, हम इसमें दो तरह के झींगे बनाएंगे। तो हम इसमें आधे झींगे अलग कर लेंगे, आधे हम फ्राई करके इसको बनाएंगे और आधे बहुत ही टेस्टी मसाले में बनाएंगे। तो एक वीडियो में आप दो तरह के झींगे बनते हुए देखेंगे, बहुत ही टेस्टी। तो इसको हम जो पेस्ट बनाए थे हम इसमें ऐड कर देंगे सारे पेस्ट को। अब इसमें कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो हाफ टी स्पून के करीब हमने हल्दी पाउडर लिया है और हाफ टी स्पून ही हमने नमक लिया है। हरी मिर्ची का हमने यूज़ किया था इसलिए हमने लाल मिर्ची का ऐड नहीं किया है। अगर आप चाहें तो लाल मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हल्के से मिक्स कर लेंगे। झींगा बहुत ही सॉफ्ट होता है इसलिए इसको हल्के हाथों से ही मिक्स करें। देखिए हमारा झींगा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। आप चाहे तो इसको तुरंत फ्राई कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने टू टेबल स्पून या वन टेबल स्पून ही ऑयल लेना है। बहुत ही ऑयल नहीं लगता, बहुत ही कम तेल में ये तैयार होता है बनके। तो इसको हम हीट हो चुका है हमारा तेल, अब इसमें हम इसको ऐड कर देंगे और हल्के हाथों से फैला लेंगे।
थोड़ा थोड़ा झींगा डालते हुए इसको अच्छे से चारों तरफ से एक लेयर जैसे होती है वैसे फैलाएंगे। देखिए अच्छे से इसको हम फैला लेंगे। देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, बहुत अच्छे से हमारा झींगा एक तरफ से हो चुका है। अब इसको दूसरी तरफ हम पलट लेंगे। तब तक हम एक मसाला तैयार करेंगे अगले झींगा बनाने के लिए। जब तक हमारा वो jheenga_phraee हो रहा है तब तक हम एक नया पेस्ट तैयार करेंगे। इसके लिए हमने चार से पाँच लहसुन की कलियां ली हैं, अदरक के दो इंच के टुकड़े लिए हैं और एक टमाटर रफली चॉप करके लिया है और एक प्याज लिए हमने जिसको ऐसे रफली कट कर लिया है। अब इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए पेस्ट बिल्कुल रेडी है। तो चलिए चलते हैं हम ये झींगा मसाले में बनाने, जो बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। इसके लिए हमने एक पैन रख दिया है जिसमें चार से पाँच टेबल स्पून, बड़े टेबल स्पून के करीब हमने ऑयल ऐड किया है। अब हमने जो मसाला तैयार किया था, यानी जो पेस्ट तैयार किया था, उसमें ऐड कर देंगे और इसको हल्के हाथों से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे जब तक हमारा मसाला अच्छे से भुन न जाए। और जो हमने जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें डाल देना है। इस टाइम पे हम इसमें कुछ ड्राई मसाले ऐड करेंगे ताकि सारे मसाले एक साथ अच्छे से भुन जाएं। तो हाफ टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर लिया है हमने, वन टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर लिया है और हाफ टी स्पून के करीब हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है। इन सबको सारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेंगे। नमक हमने टेस्ट के अकॉर्डिंग हाफ टेबल स्पून लिया है। इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से सारे मसालों को भून लेंगे। देखिए दो से तीन मिनट हुए हैं, अभी मसाला अच्छे से हमारा भुना नहीं है क्योंकि तेल ऊपर अच्छे से नहीं आया। इसको ढक के तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। देखिए मसाला हमारा अच्छे से थोड़ा सा भुन गया है काफ़ी। अब इसको अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। तेल भी ऊपर आ चुका है मसाले का, मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही मसालों की। अब इस टाइम पे हमने जो झींगा साफ करके रखा था उसको ऐड कर देंगे मसाले में और इसको हल्के हाथों से मिक्स करते हुए चला लेंगे। सारे मसालों में अच्छे से झींगे को मिला देंगे और इसको ढक के तीन से चार मिनट के लिए ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। देखिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, झींगे का कलर भी चेंज हो चुका है और अच्छे से देखिए पका हुआ दिख रहा है। बट हम अभी इसे थोड़ा देर और पकाएंगे अच्छे से ताकि सारा फ्लेवर झींगे में बहुत अच्छे से आ जाए। इस टाइम पे हम इसमें वन टीस्पून के करीब ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे। हमने गरम मसाले का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, सिर्फ जीरा पाउडर का ही यूज़ किया है। बहुत ही डिफरेंट टेस्ट आता है झींगे का। तो इसको ढक के चार से पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। इधर देखिए हमने जो फ्राई किया था झींगा, वो हमने दोनों तरफ से अच्छे से पलट के भी फ्राई कर लिया है। बिल्कुल अच्छे से हमारा बहुत ही क्रंची jheenga_phraee हो चुका है। इसको निकाल लेते हैं और देखिए तोड़ के देखते हैं, बहुत ही क्रंची बना है क्योंकि हमने चावल के आटे में बनाया था।
चावल को भिगो के बहुत ही टेस्टी झींगा बनता है। तो एक बार आप इस झींगों को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है ये झींगा। देखिए बहुत ही अच्छा कलर भी आया और बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है। एक तरफ हमने जो मसाले में झींगा तैयार किया था वो भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा झींगा बहुत अच्छे से पक चुका है। तो इसको चलिए प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए हमारा झींगा बिल्कुल रेडी है, बहुत ही टेस्टी दिख रहा है। देखिए झींगा, अब इसको हम ऊपर से हरे धनिया से गार्निश कर देंगे, जिससे इसका लुक और भी बेस्ट लगेगा, बहुत ही टेस्टी। हमारे एक वीडियो में हमने दो तरह की रेसिपी बताई है, jheenga_phraee की और झींगा मसाला की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। आप इसको रोटी के साथ एंजॉय करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है झींगा। मेरे घर में झींगे की ये रेसिपी को बहुत पसंद किया गया। प्लीज़ एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you.